पूर्म मंत्री नरोत्तम मिश्रा ने जिनता जाहिर करते हुए पूरे प्रदेश में माइनिंग माफिया किये हाबी होने की बात कही है उनका कहना है कि नर्मदा की छाती को चीरा जा रहा है जिससे प्रदेश अंदकार में जा रहा है इधर कॉंग्रेस अब प्रदेश के तला पानी कम आता है बांदों में तो उसको निकाल देंगे तो पानी ज्यादा आएगा अगली बाता है जिसे इरिगेशन होगा जिससे बिजली पैदा होगी और दूसरा वो रेत जो है वो उसकी राइल्टी सरकार को मिल जाएगी तो एक आर्थिक इस सीधी बैतर होगी तो कुल म परदेश अवैद माइनिंग की करत में जा रहा है माइनिंग माफिया हावी है हमारे कहने के बाद में सरकार के मंतरी और विधाए के चुके के रेत माफिया परदेश को अपनी कबजे में लिए हुए अब बाबासरी स्वयम धरने पे बैठ गए नरमदा मा की चाती को चीरा जा रहा है दुखत बात यह कोई सुनने वाला नहीं और उस पर सितम यह कि अब तालाब भी खोदे जाएंगे चारों तरफ लूट का बाता बरन है और इसके कारण से भै का बाता बरन है प्रदेश पूरा अधेरे की गर्त में जा रहा है दुख इस बात का है कि कोई धनी धोरी नहीं है अंधेर नगरी चौपट राजा टके सेर भाजी टके सेर खाजा जैसी कावते और किस से आजकल लोगों की जवान पर है लोगों के लिए लड़ाए फिर लोगी सबसे पीछे जनता के लिए वाइदे फिर फाइदे में जनता ही पीछे आवाम के लिए सियासा फिर हुकूप में आवाम ही पीछे पबलिक फास्ट इंडिया फास्ट न्यूस का ऐसा मच जा सोफ और सर्फ आपके मुद्द पहले आपके आज़ फास्ट देखिए पबलिक फास्ट वाइस आफपबलिक उनली आम इंडिया फास्ट न्यूस